नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एजुकेशन की 86 और YT Education में। बिहार सिपाही की भर्ती को लेकर यहां पर 14 मार्च को आज पहले शिफ्ट का एग्जाम समाप्त हो चुका है और 14 मार्च के बाद यहाँ पे जो भी क्वेश्चन पूछे गए थे उसका मैं लेवल सिर्फ दिखलाना चाह रहा हूँ इस वीडियो के माध्यम से। और देखिए किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए हैं। अब ये क्वेश्चन हो सकता है कि सेकंड शिफ्ट में इससे आसान भी हो सकते हैं और इसके लेवल का भी हो सकता है, लेकिन इसे टफ नहीं हो सकता है। चलिए, तो कुछ क्वेश्चन के सेट मुझे मिल पाए हैं तो उन क्वेश्चन को मैं दिखलाना चाहूँगा और इन सब का आंसर की जो है आपको शाम को पब्लिश किया जाएगा एक अलग वीडियो के साथ। जी हाँ, तो उसमें आपको सारा क्वेश्चन और बताऊंगा मैं, तो उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा आप लोग, ठीक है ना। आपकी सभी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट तो है ही, लेकिन देखिए क्वेश्चन का लेवल कैसा रहा आज का। यहाँ पे देखिए कुछ क्वेश्चन में अभी यहाँ पे साफ साफ दिख पा रहे होंगे आप लोगों को, तो ये देख लीजिएगा थोड़ा सा यहाँ पे जो, जो कि आपको पढ़ाया गया है वही सारे क्वेश्चन यहाँ पे एग्जाम में पूछे भी गए हैं। तो निम्न में से कौन सा पादप समूह जो कि दोनों ही बीजाणुविद को युग्मविद प्रवस्था और बहुकोशिक तथा मुक्त जीवों की होती है, तो ये ऑप्शन आपके थे। ये बताइए क्वेश्चन आपको कराया गया कि नहीं कराया गया है। सभी क्वेश्चन करा चुका हूं यहाँ से, कोई एक ऐसा क्वेश्चन नहीं होगा जो कि आपको क्वेश्चन नहीं कराया गया होगा। देखिए लकड़ी क्या होता है, वुड is a क्या है, एक लकड़ी जो है वो क्या होती है, तरल ईंधन होती है, प्राथमिक ईंधन होती है, द्वितीयक ईंधन होती है या संसाधित ईंधन होती है। तो मैं आपको ये भी बता चुका हूँ यहाँ पे, इन सब की क्वेश्चन के आंसर बताऊंगा, घबराने वाली बात नहीं है। मैं बस लेवल बताना चाह रहा हूँ कि जो छात्र पढ़ा है उसका एग्जाम निकलेगा, एकदम आसानी से निकलेगा। What is the hybridization state of the chlorine and the C I C L F three? तो सी एल एफ थ्री में सी एल यानी कि क्लोरीन का जो संकरण होता है अवस्था क्या होता है, तो ये बताया गया था क्वेश्चन। और ये देखिए क्वेश्चन आज सुबह के आंसर की जितने भी आ रहे थे उनमें से कुछ आंसर कीज आपको ऐसे थे कि जो कि यहाँ पे मैच कर रहे हैं। एस पी थ्री वाला आप, आप लोग आंसर देख रहे होंगे, क्वेश्चन में बना हुआ था क्वेश्चन के सिनारियो में, जो कि आप लोगों तक मैं शेयर भी किया था अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, तो वो क्वेश्चन सारे आउट हुए हैं। इसका मतलब कि ये क्वेश्चन पहले से बाहर था ही यहाँ पे। Which of the following is not correct bio binomical nomenclature, तो यहाँ पे ऑप्शन आपके सामने है कि निम्न में से कौन सा कथन द्विपद नाम पद्धति के लिए सत्य नहीं है। तो ये भी क्वेश्चन आप बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आ चुका है एग्जाम में, देखिए आया है इस बार। और इसके बारे में एग्जाम के जो आंसर की दिए गए थे वो आपको जो वायरल हो रहे थे वो आंसर की गलत नहीं थे, गलत नहीं थे इन द सेंस कि वो क्वेश्चन के आंसर जो थे सही सही थे, जो भी आप तक हमने व्हाट्सएप के जरिए पहुंचाया भी था। दोस्तों एक क्वेश्चन पूछा गया यहाँ पे, सभापति और उपसभापति पद पर रिक्त होने पर राज्य का कौन सभा के अध्यक्ष करता है, अध्यक्षता कौन करता है, ये क्वेश्चन भी बता चुका हूँ आप लोगों को मैं। तो ये क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को देने आता चाहिए, यहाँ पर आना चाहिए, ठीक है। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट था और ये क्वेश्चन का भी देखिए आंसर की जो वायरल हो रहा था उसमें भी इसका आंसर दिया हुआ था वैसे, ठीक है। तो गलत कुछ नहीं था, पेपर तो आउट हुआ ही है मतलब पहले से ही, लेकिन ज़्यादा हवा नहीं बना इसका इस बार, इस बात ध्यान रखिएगा। देखिए दोस्तों यहाँ पे परंपरावादी समष्टि प्रणाली के मुद्रा की मात्रा में वृद्धि के परिणाम स्वरूप क्या परिवर्तन होगा, तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट था। यहाँ पे कुछ क्वेश्चन का जो पैटर्न है वो देख सकते हैं कि क्या किया गया है यहाँ पे।
ऑप्शन चार के साथ साथ यहाँ पे ऑप्शन चार जो है दिए गए हैं, यानी कि डबल ऑप्शन वाले क्वेश्चन। तो क्वेश्चन का लेवल जो है उसको अच्छा करने का प्रयास करने के चक्कर में क्वेश्चन को इजी क्वेश्चन को ही, मतलब एक क्वेश्चन से ज़्यादा क्वेश्चन पूछने के चक्कर में क्वेश्चन का लेंथ है जो लंबा किया गया है, यानी कि लेंदी क्वेश्चन है आज का यहाँ पे। निम्नलिखित में से कौन सा मत राज्य की उत्पत्ति के विकासवादी सिद्धांत का समर्थन करता है? ये भी क्वेश्चन आपके सेट में था जो कि Answerkey Viral हो रहा था, ये भी क्वेश्चन था। अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत किसने प्रति-, प्रतिपादित किया था, बताइए। ये क्वेश्चन आप छोड़ सकते हैं क्या? सारा क्वेश्चन कराया गया है आप लोगों को एग्जाम टेस्ट सीरीज में, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? यहाँ पे कुछ स्थानांतरित कृषि और उसके राज्यों के नाम दिए गए हैं, यहाँ पे बताना है कि कौन सा यहाँ पे सुमेलित नहीं है, उनका नाम बताना है। तो ये क्वेश्चन का लेवल है। जो भी छात्र एग्जाम देने वाले हैं, मैं उन लोगों से यही कहना चाहूँगा कि इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा रहे हैं भाई। अब देखिए यहाँ पे जो क्वेश्चन है ये पूछ लिया गया है आपके इंटीग्रेशन से भी, यहाँ डिफ्रेंसिएशन से भी, ठीक है। तो ये कुछ क्वेश्चन इस तरह से हैं आए हुए हैं। अच्छा क्वेश्चन देखिए जीके जीएस का, लेकिन इतना आसान है कि वो सारे क्वेश्चन आप लोगों को कराए गए हैं। जैसे कि मुख्य निर्वाचन आयुक्त एवं जो उसके अलावा अन्य दूसरा आयुक्तों के मध्य में जो मतभेद होने के कौन से मामले यहाँ पे निर्णय लेता है, मतलब उनके ऊपर अगर मतभेद होता है तो कौन जो है मतलब विभाग जो है वो निर्णय लेता है, राष्ट्रपति, सर्वोच्च न्यायालय, बहुमत से आयोग समय या कानून का ये न्याय मंत्री। ये भी क्वेश्चन आपको कराया गया है। कुछ क्वेश्चन आपको छूट ही नहीं सकता है कि जो नहीं कराया गया वो टेस्ट में आपके, बिल्कुल। और देखिए क्वेश्चन एक यहाँ पे भी है दोस्तों कि क्वेश्चन कहता है कि choose the correct option choose करना आपको यहाँ पे। और यहाँ पे क्वेश्चन देखिए लंबा करके दिया गया है, for the body of weight 90 KG, है ना, 90 किलो के वजन का भार है इस वस्तु का, तो उसका भार पृथ्वी की सतह पर, जी हाँ दोस्तों, ऊंचाई पर से 40 किलोग्राम होगा, ठीक है। और उसका भार पृथ्वी की सतह पर आर ई टू गहराई पर 45 किलोग्राम होगा। तो इसमें विकल्प सही चुनना है कि ये दोनों कथनों में से कौन सा कथन सही है, कौन सा कथन सही नहीं है, या दोनों ही सही है दोनों ही गलत है, ऐसा बताना है यहाँ पे। क्वेश्चन पूछा गया दोस्तों यहाँ पे कि देखिए क्वेश्चन का जो पैटर्न है उसको लेंदी किया गया है, इस बात का ध्यान रखिएगा। आपके जो सेकंड शिफ्ट वाले एग्जाम है छात्र वो थोड़ा सा तैयार होके जाएंगे इन सभी चीज़ों को लेकर। अब ये क्वेश्चन देखिए आया हुआ है आपके, निम्न यौगिकों में से कौन सा अचुंबकीय एवं रंगीन दोनों है। ये भी क्वेश्चन बता चुका हूँ आप लोगों को, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। मैं सबका आंसर की बता दूंगा, सबका आंसर की दे दूंगा आप लोगों को, है ना, ध्यान रखिएगा। आपको शाम का एक वीडियो मिलेगा जिसमें कि सबका आंसर कीज आपको दिए जाएंगे। दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन है कि वन उन्नीस सौ इकसठ में पहली बार दोनों सदनों में गतिरोध दूर करने के लिए संयुक्त अधिवेशन किस विधेयक के द्वारा बुलाया गया है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये, स्टार मार्क भी लगवाया गया था क्वेश्चन का, ठीक है। 1961 वाली पहली बार दोनों सदनों में गतिरोध दूर करने के लिए संयुक्त अधिवेशन किस विधेयक के द्वारा बुलाया गया है, ये क्वेश्चन कराया जा चुका है, bihar दरोगा में भी करवाया है मैंने।
दोस्तों महान दार्शनिक कन्फ्यूशियस कि चीनी किस अन्य नाम से भी जाने जाते हैं? कन्फ्यूशियस को और किस नाम से जाना जाता है भाई, ये बताइए आप लोग। इतना अच्छा सवाल और इतना इजी सवाल। सवाल देखिए अगर इजी और आसान कहें तो यहाँ पे बिल्कुल नहीं है, लेकिन यहाँ पे दोस्तों क्वेश्चन को लेंदी किया गया है, इस बात का ध्यान रखेंगे। और यहाँ पे कुछ पैराग्राफ दिए गए थे, उन पैराग्राफ्स के रिगार्डिंग कुछ क्वेश्चन आपको सेट किए गए थे, तो उन क्वेश्चन का आंसर करना था। इकोनॉमिक्स से भी सवाल यहाँ पे जुड़े हुए थे, ठीक है, मुद्राओं से जुड़े हुए सवाल थे। कोर इन्फ्लेशन क्या होता है, उसकी मेजरमेंट इन्फ्लेशन क्या होती है, ये चीज़ें पूछी गई हैं। तो क्वेश्चन को टफ बनाने का भी प्रयास किया गया इकोनॉमिक सेक्शन से। यहाँ पे which of the following statement is true regarding the cardiovascular system of frog, तो यहाँ से इस पैरा के जरिए, पैराग्राफ के जरिए इसका आंसर करना था, यहाँ पे ध्यान रखेंगे। तो ये सारे क्वेश्चन के पैटर्न पूछे गए हैं दोस्तों यहाँ पे आपसे, तो आप लोग बताएंगे यहाँ पे क्वेश्चन का लेवल तो यहाँ पे ज़्यादा मैं कहूँगा कि मॉडरेट नहीं था, टफ लेवल ही था, हाई लेवल ही था, यही कहना चाहूँगा, ठीक है। अगर आप लोग इस वीडियो को देख रहे हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं कुछ मैथमेटिक्स के भी क्वेश्चन डाले गए थे, जो कि थोड़ा सा लेवल यहाँ पे हाई रखा गया है। फंक्शन से क्वेश्चन पूछे गए हैं, ये ट्वेल्थ बेसिस के सारे क्वेश्चन हैं। और जो एफ एक्स है यहाँ पे दिया गया है और इसके चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से कौन सा इसका फल होगा, ये एफ एक्स फंक्शन निकालना था इसका, ये प्राप्त प्रांत इसका क्या होगा ये बताना था। तो ये सारे जो हैं आपके मैथमेटिक्स के क्वेश्चन ट्वेल्थ लेवल के पूछे गए हैं। क्वेश्चन आसान नहीं है, लेकिन यहाँ पे ये बता दूं आपको कि मैथ और रीजनिंग, मैथ मैथ के पार्ट को टफ किया गया यहाँ पे। जीके जीएस भी थोड़ा सा इजी मॉडरेट कह सकते हैं, मॉडरेट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे जीके जीएस पे जो छात्र फोकस करेगा उसका एग्जाम निकल भी सकता है। तो निम्न में से किसका आधार न्यूनतम है, ये देखिए क्वेश्चन कराया गया आपका, ठीक है। चूज द इनकरेक्ट स्टेटमेंट, ये भी आपको बताया गया है। इस तरह से क्वेश्चन कराए गए हैं कि सूक्ष्म तरंगों का तरंग दैर्ध्य जीरो पॉइंट थ्री मीटर है, जो कि एक मिलीमीटर की परास से होती है, या दृश्य तरंगे जो प्रकाश जो होती हैं उसका ऊर्जा परास 1.6 ईवी होता है, तो इसका इसके माध्य क्या होगा, गामा किरणें जो होते हैं वेधनशीलता का अत्यधिक होता है। तो ये भी सारी चीज़ें तथ्य हैं। तो ये सारी चीज़ें भी आपको मैं बता चुका हूँ, सेट करा चुका हूँ इन सभी का। तो यहाँ से क्वेश्चन जीके और जीएस का देखा जाए दोस्तों तो थोड़ा आसान दिख रहा है, लेकिन मैथमेटिक्स का पार्ट यहाँ पे टफ किया गया है, ठीक है। ये यहाँ पे बता रहा हूँ आपको जो भी चीज़ें। अब ये क्वेश्चन देखिए ईजी है, लेकिन इस क्वेश्चन को सत्तर नंबर क्वेश्चन को क्या किया गया है कि जो इसके ऑप्शन है वो बहुत लंबे लंबे दे दिए गए हैं, ठीक है, इसलिए ये क्वेश्चन आपको टफ लग रहा होगा। तो आसान क्वेश्चन को ही बनाना है पहले अपने को, जो क्वेश्चन आ रहा है उसको पहले फोकस कीजिए, जो भी सेकंड शिफ्ट में एग्जाम देने वाले हैं, ठीक है। और ये क्वेश्चन का जो पैटर्न है वो सब कुछ किया गया है, सब कुछ कराया गया है, लेकिन जितने भी सेट मैंने कराए हैं आपको सभी हार्ड लेवल वाले सेट कराए हैं, तो उसी पैटर्न पे पूरा क्वेश्चन सेट तैयार किया गया है इस बार का। तो आप लोग अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो अपनी तैयारी पक्की रखिएगा और अच्छे से तैयारी कीजिएगा। बाकी सारे क्वेश्चन के सेट को तैयार करके मैं आप लोग आप लोगों तक पहुंचाऊंगा, जी हाँ, आंसर की के साथ शाम को। तो अभी अभी के लिए इतना ही। सेकेंड शिफ्ट का भी वीडियो आने, जो क्वेश्चन आने दीजिए उसको भी मैं देख लाऊंगा, फिर उसका एक तीसरा वीडियो बना दूंगा जो कि आपके पूरे सिनारियो को यहाँ पे बताएगा किसका किसका आंसर सही है, किसका गलत है। ठीक है, तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का।